Bengal school video series के पार्ट थ्री वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम nandalal Bose के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं कि इस वीडियो में आपके लिए क्या-क्या है। सबसे पहले हम जानेंगे परिचय, परिचय के बाद संक्षिप्त जीवन परिचय, अजंता की कला व nandalal Bose, nandalal Bose व शांति निकेतन कला भवन, कांग्रेस अधिवेशन व nandalal Bose, भारतीय संविधान की मूल प्रति के लिए चित्र, नव बंगाल या न्यू बंगाल शैली के जनक, nandalal Bose की कला, परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण तथ्य, टिप्स ऑफ द वीडियो और निष्कर्ष। तो इन सब बिंदुओं पे हम आगे विस्तार से चर्चा करेंगे। तो चलिए फिर इंट्रो के बाद इस वीडियो को शुरू करते हैं। परिचय। बंगाल शैली के आधार स्तंभ चित्रकारों में से एक पद्म विभूषण nandalal Bose हैं। इन्होंने अपनी कला से न केवल भारतीय कला को पुनर्जीवित करने में सहयोग किया है, बल्कि भारतीय संविधान पर भी अपनी चित्रकारी की छटा बिखेरी है। बंगाल शैली के इस महान चित्रकार का योगदान अतुलनीय है। चलिए इस महान चित्रकार के व्यक्तित्व व कला के दर्शन करते हैं। संक्षिप्त जीवन परिचय। nandalal Bose का जन्म 3 दिसंबर 1982 को बिहार के मुंगेर जिले में हुआ। इनके पिता पूर्ण चंद्र बोस इंजीनियर यानी कि आर्किटेक्ट थे। उनके पिता महाराजा दरभंगा की रियासत के मैनेजर थे। उनकी माता क्षेत्रमणि देवी एक गृहिणी थी जो कि रंगोली व गुड़िया बनाया करती थी। nandalal Bose अपनी माँ को रंगोली व गुड़िया बनाते ध्यान से देखते थे। फलस्वरूप वे पढ़ाई में कम और चित्रकला में अधिक रुचि लेने लगे। सन 1902 में उन्होंने हाई स्कूल की परीक्षा कोलकाता से पास की। आगे की पढ़ाई भी वो कोलकाता में करते रहे। अपनी आयु के 20वें वर्ष में उनका विवाह सुधीरा देवी से कर दिया गया। आगे की पढ़ाई वे कला में करना चाहते थे, किंतु उनके घरवालों ने उनको अनुमति नहीं दी। बार-बार अनुत्तीर्ण होने के कारण उन्होंने अपने घरवालों को कला की शिक्षा के लिए मना लिया। अंततः 1905 में वे कलकत्ता के गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ आर्ट में अवनींद्रनाथ टैगोर के शिष्य बन गए। 1922 में उन्हें शांति निकेतन में स्थित कला भवन का प्रधान अध्यापक बनाया गया। 16 अप्रैल 1966 को कलकत्ता में ही इनका देहांत हुआ था। अजंता की कला व nandalal Bose. nandalal Bose अजंता के भित्ति चित्रों से काफी प्रभावित। अवनींद्रनाथ टैगोर व हेवेल ने उन्हें भारतीय शैली के चित्र बनाने के लिए प्रेरित किया था। वह भारतीय कला व संस्कृति को पुनर्जीवित करने वाले कलाकारों व लेखकों के समूह का हिस्सा बन गए थे। उन्होंने सन 1911 में अजंता के चित्रों की अनुकृतियां भी बनाई। nandalal Bose व शांति निकेतन कला भवन। nandalal Bose का शांति निकेतन में स्थापित विश्व भारती के कला भवन से गहरा संबंध रहा है। यहाँ उन्होंने शिक्षण कार्य भी किया। फिर वर्ष 1922 में शांति निकेतन के, के स्थापित विश्व भारती के कला भवन में प्रधान अध्यापक चुन लिए गए। इससे पहले ही कला भवन में उन्होंने शिक्षण कार्य भी किया था।
शांति निकेतन में पदभार संभालने के बाद उन्होंने रविन्द्रनाथ टैगोर की रचनाओं के लिए चित्र बनाए। रविन्द्रनाथ टैगोर के साथ उन्होंने कई देशों की यात्राएं भी की। कांग्रेस अधिवेशन व nandalal Bose. Nandalal Bose ने कांग्रेस के कुछ अधिवेशनों के लिए महत्वपूर्ण चित्र बनाए। वास्तव में महात्मा गांधी अपने विचारों को चित्र के रूप में देखना चाहते थे, अतः अखिल भारतीय कांग्रेस के अधिवेशन में ग्रामीण कला और क्राफ्ट की एक कला प्रदर्शनी लगवाई गई। इन अधिवेशन हेतु बोस ने कई पोस्टर व चित्र बनाए। इनके द्वारा गांधी जी का लाइफ साइज रेखा चित्र खास प्रसिद्ध हुआ। पल्ली अधिवेशन में उन्होंने किसान जीवन का चित्रण किया। कांग्रेस के कई अधिवेशनों में से हरिपुरा का अधिवेशन विशेष रूप से प्रसिद्ध है। हरिपुरा कांग्रेस अधिवेशन में बनाए गए चित्रों का माध्यम टेम्परा था। इस विशेष पोस्टर श्रृंखला में स्त्री की आध्यात्मिक शक्तियों को भी चित्रित किया गया। भारतीय संविधान की मूल प्रति के चित्र। भारतीय संविधान की मूल प्रति के चित्रों को सजाने वाले चित्रकार nandalal Bose ही थे। प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के कहने पर nandalal Bose ने भारतीय संविधान की मूल प्रति को सजाया। उन्होंने संविधान को 22 चित्रों और बॉर्डर से सजाया। ये काम उन्होंने अपने छात्रों के साथ मिलकर 4 साल में पूरा किया। इस काम के लिए उन्हें उस समय 21,000 का मेहनताना भी दिया गया। संविधान के चित्रों की अगर बात करें तो संविधान के कवर को अजंता की भित्ति चित्र शैली से सजाया गया। शुरुआत अशोक के चिन्ह से की गई। इसके बाद वाले पेज पर प्रस्तावना या उद्देशिका है। प्रस्तावना के इस पन्ने में सुनहरे बॉर्डर से घोड़ा, शेर, हाथी और बैल के चित्र बने हैं। आज़ादी के बाद नागरिकों को सम्मानित करने के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्रारंभ हुए। इन पुरस्कारों जैसे कि भारत रत्न व पद्मश्री के प्रतीकों को भी नंदलाल ने ही डिजाइन किया या बनाया, जबकि उन्नीस सौ चौवन में वे स्वयं भी पद्म विभूषण से सम्मानित किए गए। नव बंगाल या न्यू बंगाल शैली के जनक। बोस को नव बंगाल या न्यू बंगाल शैली के जनक के रूप में भी देखा जाता है। हालांकि न्यू बंगाल शैली कोई अलग शैली नहीं है, यह बंगाल शैली का ही एक रूप था। वास्तव में बंगाल शैली के अधिकतर चित्रकारों ने जल रंग की वाश तकनीक को अपनाया था, जबकि कुछ चित्रकारों ने टेम्परा तकनीक का भी प्रयोग किया। इन कुछ चित्रकारों में nandalal Bose व क्षितिन्द्रनाथ मजुमदार आदि थे। अतः टेम्परा तकनीक को अपनाए जाने के कारण बंगाल शैली को ही नव बंगाल शैली या न्यू बंगाल शैली कहा गया। nandalal Bose की कला। उनकी कला अजंता से बहुत ही ज्यादा प्रभावित थी। अवनी बाबू के शिष्य होने के नाते उनकी कला में भी भारतीयता के दर्शन होते हैं। उन्होंने अपनी कल्पना शक्ति से भारतीय देवी देवताओं तथा प्राचीन ऐतिहासिक घटनाओं के चित्र बनाए। उन्होंने स्वतंत्रता आंदोलन से संबंधित चित्र भी बनाए। ये चित्र आज भी भारतीय इतिहास की अमूल धरोहर साबित हो रहे हैं। इन चित्रों में दांडी यात्रा तो बहुत ही प्रसिद्ध है। संविधान की, की प्रति को सजा इतिहास के पन्नों में हमेशा के लिए खुद को अमर कर लिया है। मुख्यतः बंगाल शैली के कलाकारों को जल रंग की वॉश तकनीक के लिए जाना जाता था, किंतु इन्होंने टेम्परा तकनीक का भी बखूबी इस्तेमाल किया है। अब बारी है परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण तथ्यों की। nandalal Bose बंगाल शैली के बहुत ही महत्वपूर्ण चित्रकार हैं।
इनको नव बंगाल या न्यू बंगाल शैली का जनक भी माना जाता है। National gallery of modern art New Delhi में उनके सात हज़ार चित्र संग्रहित हैं। इन चित्रों में लीनोकट में बना दांडी यात्रा का चित्र भी शामिल है। सन उन्नीस सौ छिहत्तर में भारतीय पुरातत्व संग्रह और भारत सरकार की संस्कृति विभाग ने उनके काम के कलात्मक और सौंदर्य महत्व को देखते हुए उन्हें बहुमूल्य कलानिधि घोषित किया। भारतीय संविधान की मूल प्रति को सजाने वाले nandalal Bose ही थे। दांडी मार्च, सांथाल कन्या, सती का देह त्याग इत्यादि इनके प्रसिद्ध चित्रों में शामिल हैं। चित्रकारी और कला अध्यापन के अतिरिक्त इन्होंने तीन पुस्तकें भी लिखी हैं, जिनका नाम है रूपावली, शिल्पकथा और Shilp Charcha. Indian society of oriental art की पहली प्रदर्शनी में उन्हें पाँच सौ रुपये का पुरस्कार मिला। इस पुरस्कार राशि से उन्होंने देश का भ्रमण किया। उन्होंने संविधान की मूल पांडुलिपि को सजाया, जिसे साल उन्नीस सौ पचहत्तर में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के तहत जिला खजाना घोषित किया गया। nandalal Bose ने लखनऊ, फैजपुर व हरिपुरा कांग्रेस सम्मेलन के पंडाल की सज्जा की। उन्होंने यह सज्जा बंगाल की पटुआ कला के आधार पर की थी। Nandalal Bose अविनाथ के प्रमुख शिष्यों में से एक थे। ये मास्टर मोशाय नाम से भी प्रसिद्ध थे। उन्नीस सौ छप्पन में उन्हें ललित कला अकेडमी का फेलो चुना गया और भारत सरकार ने वर्ष उन्नीस सौ चौवन में उन्हें पद्म भूषण से सम्मानित किया। वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ में उन्हें टैगोर जन्मशती पदक दिया गया। अब बारी है टिप्स ऑफ द वीडियो की। जो भी परीक्षा उपयोगी तथ्य बताए गए हैं इस वीडियो में, हो सके तो उन सभी को नोट कर लें। ये सभी एग्जाम के लिहाज से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब क्योंकि ये बंगाल शैली का पार्ट थ्री वीडियो है, तो पार्ट वन में उत्पत्ति और पार्ट टू में अवनी बाबू के विषय में जानना भी बहुत आवश्यक है। अतः वो दोनों वीडियो भी आप ज़रूर देखें अगर आपने नहीं देखे तो। इनके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। अगर आप भारतीय आधुनिक कला की तैयारी कर रहे हैं तो कंपनी शैली, राजा रवि वर्मा के बाद बंगाल शैली का अध्ययन ज़रूर करें। इनसे काफ़ी प्रश्न परीक्षा में आते हैं। बंगाल शैली वीडियो के सभी पार्ट्स परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी व ज़रूरी हैं। वीडियो में बताई गई सामग्री को आप पढ़ भी सकते हैं। इन्हें पढ़ने के लिए मेरे ब्लॉग Mueen Akhtar डॉट कॉम पर जाकर पढ़ भी सकते हैं। इन सभी आर्टिकल्स की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। तो टिप्स ऑफ द वीडियो में इतना ही। अब एक सवाल आपके लिए कि आपके अनुसार बंगाल शैली का सबसे महत्वपूर्ण चित्रकार कौन है? इसका जवाब मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। चलिए अब वीडियो के अंतिम पड़ाव की ओर चलते हैं। निष्कर्ष।
आधुनिक आज़ाद भारत के महत्वपूर्ण समय में आपका योगदान अतुलनीय है। आज़ादी के बाद राष्ट्रीयता की लहर में आपकी कला भी वही अतः अजंता जैसी भारतीय शैलियों से प्रभावित होकर उन्होंने भारतीय शैली को आगे बढ़ाया। भारतीय संविधान की मूल प्रतीक की सज्जा ने तो उन्हें भारतीय इतिहास में अमर कर दिया। अवनी बाबू के बाद भारतीय कला शैली को दिशा दिखाने का काम nandalal Bose ने बखूबी किया। वास्तव में nandalal Bose भारतीय आधुनिक कला के आरंभिक महत्वपूर्ण चित्रकारों में से एक हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।